आज हमने आपसे कमिट्मेंट की थी कि आपको वह इंफिमेशन प्रवाइट करेंगे जिसका आप सवाल अक्सर पूते हैं कि क्या मैं जा पाऊंगा जा पाऊंगी आगे पढ़ पाएंगे नहीं पढ़ पाएंगे और हमेशा पैसों का एक इस्चु बन जाता है या फिर लाक गाइडन्स का तो आज कुछ गाइडन्स भी लेंगे हमने एक कैस कुछ से बुलाया ताके हम डीटेल गुफ्तगून से कर सके और एक कम्प्लीट पिक्चर ले सके फरुख लुक्मान साब हमारे साथ हैं एक एक्सपिरिंस्ट इमिग्रेशन कंसल्टन्ट है प्राइविट क डिग्री करनी हो चाहिए आपने मास्टर्स करना हो इवन ऑन पी एच्टी लेवल वो क्या चीज़े की जा सकती हैं जो आपके लिए अफोर्डिबल भी हो आसानी से भी हो पाएं और आपके पेरेंट्स भी सैटिस्वाइड अंदास में आपको भेजें सो पेरेंट्स जरू आपने अपलाए करना होता है और फिगर आउट करना होता है तो बाहर जाके पढ़ना आपकी नजर में क्या जरूरी है कि नहीं है या अनिम्पॉर्टेंट है नो बाहर हमारे जुकिया तुमाम दुनिया गलोबलाइज हो चुकी है और बाहर जाने का सबसे बड़ा फादा आपको यह है कि आपको उन मुमालिक में तरक्याफता लोगों के साथ पढ़ने का मोगा मिलता है और वो नालेज आप वापस अपने मुल्क पाकिस्तान लेकर आते हैं ताके हमारा मुल्क भी उन चीज़ों को यूटलाइज कर सके तो यह जस्ट जो से इसमें सबसे एहम ची में बिल्कुल सही और यह पात मैं जरूर आपको पॉइंट आउट करना चाहूंगी व्यूवर्स के अक्सर लोगों का खाब होता है कि हम बाहर सेटल हो जाएं अगर आपने बाहर भी सेटल होना है तो जब आपके पास बाहर की डिग्री होती है तो डिग्री खतम करते करते आपके पास option होता है कुछ मुमालिक में apply करने का for immigration also अपनी education के base पे और अपनी वहां पे रहने की base पे जो आपने अर्सा गुजा रहा होता है सो वो भी एक option बन जाता है proper legal तरीके से रादर देन आप study visa पे जाएं study ना करें वहां पे पर रह जाएं illegal immigrant बन जाएं ये चीज़ें जरा problematic होती है जिससे reputation भी खराब होती है बड़े-बड़ मुमालक में UK, US, Australia, Canada अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो बहुत अच्छे मुमालक मुझूद है जो free education देते हैं जैसे Norway है, total free education है, Germany है, education free है, France है, education free है अगर प्रिंस्टन, Harvard ये जो Ivy League लेवल की universities होती है, वो आपको अगर accept कर लेती है तो वो आपको financial aid भी देती है अगर आप intermediate या A level या उसे आगे बहुत अच्छे grade लेते हैं तो इन युनिवर्स्टियों में आप scholarship के ओपर जा सकते हैं, full bright scholarship है, जो American universities देती है, उनको अवेल किया जा सकता है, बेशुमार scholarship है, जो के UK government देती है, उनको अवेल किया जा सकता है अच्छे, वैसे एक बात, लोग कहते हैं कि सरफ O and A levels के बाद आप बाहर जा सकते हैं, लेकिन मैंने तो FA किया था कनेट से, and I got very good grades, but बात ये कि FA के बाद, मैं Canada चली गई थी पढ़ने के लिए, वो सिरफ आपके result का पर वेट करते हैं, वाँ पर पढ़ते हुए किया आप अच्छे नहीं और उस पर पर आपके हो जाते हो, अधर यस मेरा ख्याल है कि जो मुझे एक्सपिरिंस मिले है उसमें इंटरमीजेट के बच्चे बाहर के मुलक में जा जा रहे होते हैं, और इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है, कोई प्राबलम नहीं है, दोनों बच्चे जाके पढ़ते हैं और अपनी मेहनत से काम्याबी हासिल करते हैं, और एक बाद हमने कही थी, कि वहां पे लीगल रहने का, हमारे जो एक्सपिरिंस तरह है, वो बच्चे यह समझते हैं, कि हम बस बाहर पहुंच जाएं, और उसके बाद पढ़एं ना पढ़एं इसे कोई ह करते हैं और अच्छी तालिम लेते हैं, तो चंद सालों में जैसी उनकी एजुकेशन मुकमल होगी, वो एक काम्याब इनसान होगे ना सिर्फ उन मुलकों में बलके पाकिस्तान के लिए भी. बात ही है कि चाहिए आप बाहर रहें या वापस आजाएं पनी डिग्री हासिल क के बाद, आपको जॉब भी बहतर मिलेगी और आपकी फैनेशल सिट्वेशन भी बहतर होगी हमेशा जब डिग्री सामने आती हैं तो अगर या तो पाकसान की किसी टॉप यूनिवर्स्टी से पढ़ेवे हो बाहर की कोई जरा ओर्डनरी यूनिवर्स्टी से भी आप इस मेरे जो ज़्याता रेशयो है वो यू के स्टेडी की है फिर अस्टेलिया की हो है फिर कैंड़ा की फिर यूसे और उनमे आपकी कोई कि एग जियुकेशन को की कास यह पिर भी और चाते हैं कि हमें यूके जया जाए और सस्ती एजूकेशन की तरफ अगर जाएं, अगर फर्ज करने, आपको किसी वैसे फ्री एजूकेशन में नहीं मिला एड्मिशन, तो आप चेक रिपबलिक चले जाएं, बहुत सस्ती एजूकेशन है, पॉलेंड चले जाएं, थी थाॉजन डालर उनकी टूशन फीज है, य पांदान को भी आगे लिए जी बिलकुल, और अपने मुल्के लिए ही काम कर सकें, क्योंके जब आप अदर जाते हैं, तो आपको अपने मुल्क की चादर ज्यादा फील होती है कि मैं अगर ये सब कुछ इढ़ की सीखा हूँ तो क्यों मैं आ अपने मुल्को अच्छी तरि कि तो अब आप हिसाब लगा लें कि over the course of the university कितना बट पहले साल के बाद जब मुझे issues हुए तो उन्होंने एक तो जब मेरा पहले भी दाखला हुआ था तो उन्होंने 4000 डॉलर्स ऐसे ही माफ कर दिये थे इंटरंस scholarship का नाम देके और इस तरह करके उन्होंने बहुत ज्यादा इड्जस की थी मेरी fees जब मुझे मसाइल हुए थे लेकिन मसला होता है पहुंचने का कम्यूनिकेट करने का अब आपको अगर अंग्रेजी नहीं सही तरह बोलने आती तो पिर आप क्या करें हमें यह भी आजकर मुश्किलात पेशारी हैं जो भी हमें टेलीफून काल जाती हो यही कहते हैं कि क्या हम विदाउट आइल्स जा सकते हैं मुझे यह समय जा थी कि हमारे पाकिसानी बच्चे टोफल और आइल्स से इतना डरते क्यों हैं मुझे एक्स्पें तो करें ना कि यह दोनों चीजे हैं जो आप शुचे के बिल्कुल कोरे का अगज आपके सामने बची भी देख ओके इन फैक्ट आपने जब अमेरिका यू राइटिंग, लिस्टिंग और स्पीकिंग के टेस्ट होते हैं और इंग्लिश वह है जो हम चटी कलास से पढ़े हैं कोई नई चीज नहीं है जस्ट आप यह पाकिसान में इसका हवा बना हुआ है तो यह मैं सब को यह कहूंगा यह बहुत आसान है कभी भी आप किसी से यह लुचछड़ाप इनकी कोचिंग अवелич भी लेबल है नहीं के तो जिनकी इनल्लिष अची है कोई है जिनकी अफ़िज्टीं करदें और मैं यह नहीं कहूंगा कहा कि अप जरूर कोचंग लें आप भुक्स मरकिड्स से लें कीसिर्स विलेबल हैं सीडिज अवैलेबल है घर बैठे सीखें, सारा कुछ अवेलेबल है और इसको आइल्स को अपास करना कोई भी मुश्किल काम नी है और अगर आपको कोई कंसल्टेंट सम टाइम अखबारों में भी आता है विदाउट आइल्स, स्टाडी इन कैनेड़ा विदाउट आइल्स, इन चीजों से हमेशा आप दूर रहें क्योंकि इसमें या तो वो कंसल्टेंट आप नर्विस होने वाली बात है बिल्कुल इस वेरी और तिंग के एक दाम से और पैसे जाया हैं भी करने है और वो जो आप इदर उदर हाथपाँ मारने से जाया करेंगे असलमें यह वो लोग होते हैं जो कहते हैं आप ने एक चीज नहीं देनी तो आपका वीक पॉइंट पकड़के आपको अननेसेसरिली वो करते हैं अब मैं अगर केनेडियन अमबैसी की बात करूंगा तो उनकी तरफ से जो गाइडनस है वो यह है कि हम आइल्स या टोफल का स्कोर देखना परसंद करते हैं जो यह को सोगा उसको उसके वीजे के चांसे अच्छे हो जाते हैं तो जो विदाउड आइल्स या टोफल लिखते हैं यह सर अबच्चों के साथ जाती है उनके पैसे जाया होते हैं साथ अगर अब आपने जाना है कि अकश uso sape अद्रुण कलो अवेखने अड.. कर वेजिगाई थिए लिख स cynर्रं इंचानल करिया कि आपको साइट और अगर को साथ च्चानल आप टेस्ट को जो वेख ए टेस्ट मेटे को कि अगर थे हो इंट सेट एंगर अच्ट मॉन यह नहीं किया हुआ तो आप हमारे मुल्क में आके कर सकते हैं पहले करने की जुरूत नहीं है तो यह टेस्ट इसलिए होते हैं तो यह एंटरंस के टेस्ट नहीं होते हैं यह एक तरह से यह सैट एंटरंस कर तेस्ट है जी मैट भी है लेकिन बहुत से मुमालिक में इनकी कोच सब्सक्राइब करने चाहिए किया टाइम होता है अपलाए करने का कि यूजिली सब उनिवस्टिस का राउंड एक ही टाइम हो रहे होते हैं सब्टमबर इंटेक या फिर जैन्मी इंटेक के लिए हो रहे होते हैं और किसी भी इंटेक के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो एट लीस सिक्स सेमन मन्त पहले आप उसके उपर काम करना शुरू करें आप लेकर आपकी तैयारी ऐसी नहीं होनी चाहिए कि अगर आपके आने वाले हैं लाइक हम मैं एलेवल या इंट्रिमिजेड की एग्जंप अब जैसी इसांग मिले आईल्स की तेहरी करें एक टो जीज़ को सकता है मिस हो जाए जो बच जो बच्छे ए लेवल करें उनों एहलेडी ओ लेवल में इंग्लिप्जी o बे इंग्स के अग्जाum हैं तो अगर उनके ओ लेवल की एंग्छ में ए सी हैं और उनको तो तो ऑ A-Level के डाकुमेंट्स और अगर आप A-Level के एक्जाम दे रहे हैं तो केनेडियन एमबैसी में तो वीजा इंटर्व्यू ही नहीं है वह आप किस्ट जब आप वीजा अपलाई करते हैं जस्ट स्टेटमेंट अफ परपस जिसे स्टेडी प्लैन कहते हैं वह बहुत अच्छा लिखा होना चाहिए जिसमें आपने बताना है कि मैं पाकिसान में क्या क क्या करें हूं मैं इस को क्यों ले रहा हूं और मेरे वाइव जिए के प्लैन क्या है और यह जो कोर्स है मुझे और मेरे मुल्क को क्या बेनिफित है अच्छा ऐसान किन जगाओं का हुआ है मैं आप से 32 बात करी हूं क्योंके अब शेंगन के लिए आपको जिए यूनिवस् ये लिटरली दो दो हफते तीन तीन हफते में लगा रहे हैं परे चार-चार महीने लगते थे हमारे स्ट्रोंट्स आज इंटर्विव दिया है तो कल समस आज आता है कि आपना पासपोर्ट क्लेक करें वार एक दिन की भी एग्जम्पल मुझूद है तो सबसे जो easy visa आपने तो उसमें पर जड़ा मसला होता है तो बिलकुल वो खुद भी पूछते है कि आप यह तो यह तो यह नहीं सुनी तो आप कैसी जा रहे हैं इसलिए कोशिच करने चाहिए उनिवस्टी हो का लग्या अच्छा हो और प्रोग्राम पर ऑपर हो तो मैं कह असान होने का मतलब हर्गेज नहीं है कि आप लिजीबल भी नहों और आपको भीजा दिया जाए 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 तब ना को बैंक स्टेट्मन्ट हो ना कुछ हो आप अपलाई कर रहे हैं कोई स्टडी गैप नहीं है यह है तो वो जिस्टिफाइ हो रहा है कि मैं इसमें क्या कर कर दो हुद्पर रहा हूँ प्रापर डॉक मेंटेशन हो पिरेंट्स की बैंक सेवेंन्ट हो या आपकी ऑनी बैंक सेवेंन्ट हो वह तिमाम रिकोर्मेंट उपने पूरी करनी और उनको पूरी करना कोई बड़ी बड़ी बादी आपको ज़ुरूरत नहीं है कि बंदल के ब कि यह प्रोफाइल कैसी है कैसा स्टोरेंट है और अगर अगर जैसे अपने शेंजन कंक्रीज का कहा वाकि मैं अपसे अगरी करता हूं वह थोड़े से पाकिसान के मामले में टफ हैं लेकन मुझे चंद दिन पहले चेक रेपबलिक जाने का मोगा मिला तो मैं वैसे दूसरे में चुके अखबाराद में एक निवजाती है स्टेडी इन यू के स्टेडी इन कैंडा स्टेडी नास्टेलिया और बाकी मुमालेक ना होने के बराबर हैं और यह चेक रेपबलिक है यह बहुत अच्छा मुल्क है इनकी एड्यूकेशन जो है वो भी बहुत इकनामिक है ल जिसके पास पैसे नहीं है लाइक मैं आपको एक्जमपल लेता हूं नौर्वे की थी यह बैक मैं एक्सटोर्ण उदर गया है उनको नौर्वेजन उनिवस्टी ने एर टिकट के पैसे भी दिये मैं स्टेप माधर और मैं मनीजे आंटी जब वो बाहर जाना चाहती थी दिफरेंट लिए बच्चों के लिए पढ़ने के लिए मैरिट तो मैं फादर हम लोग मैं नौ साल की थी तो हम लोग गए भी थे उनके बास नौर्वे मिलने के लिए वो गई थी कुछ सालों के आप उस चीज के बारे में सीखना चाहती है जो यूनीक और आउट दूड़ तो इवन एज एन ओल्डर स्टुडंट इस इंक मचोर स्टुडंट कहते हैं कैनिडा में पता निवार क्या कहते हैं मचोर स्टूडंट भी आपको आप अप्लाई कर सकते हैं अपने बच्चों क मजीद और हम बेकिवाद। वेल्कम बाक फूम दे ब्रेक प्यूवर्स फरुख लुकमान साथ है एक्सपिरियंस्ट इमिग्रेशन कंसल्टन्ट है ब्रेक से पहले हम स्टूडंस की बात कर रहे थे तो ये कहां पे लिखा हुआ है कि स्टूडंस सिरफ सत्रा से बाइस या पच्छी साल की उमर का होना ची जी फरुख आव इसके बारे में आप क्या कहेंगे येस इसके आप जो इल्म हासिल करना है वो तो जब तक आपके आप जिन्दा है जब आप इल्म हासिल कर सकते हैं लेकिन जब स्टूडंस की बात होती है तो 17 साल से 25 या जाधा 30 की यह जाती है येस वो उसमें प्राबलम है कि एडमिशन लेना किसी भी मुल्क में कोई भी प्राबलम नहीं है असल प्राबलम आपको फेस करनी पड़ती है एमबैसीज में इस फैसला करके बैठी होती है कि अब जो ये बच्चों वाले हो गए है इतमीन ये अब सिर्फ हमारे मुल्क में सेटल होने के लिए आ रहे इतमीन ये लेगे इतमीन थाजशन भारे में भी मुल्क में सेटल है इतमीन रहे प्राबलम नहीं है जो एम छीया है इतमीन तरी है